Hello and नमस्कार दोस्तों, I am Sameer and welcome to the another page of Bright Diary. आज अपने डायरी के पेजेस को थोड़ा और ब्राइटन करते हैं। आज का वीडियो उन सभी के लिए बहुत खास होने वाला है जो हमेशा अपने लाइफ में छोटी छोटी चीज़ों से इंस्पायर्ड होते हैं और ख़ुद को improve करने पे ज़्यादा फोकस रखते हैं। दोस्तों, मैं आज ऐसी 5 life changing skills के बारे में बात करने वाला हूँ जो मुझे, हालांकि हैं ये सारे हैबिट्स ही, बट मुझे लगता है कि इस पर हम अगर थोड़ा सा ध्यान दें तो हम इसको स्किल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। हम वन बाई वन बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला है अर्ली राइजर एंड मेडिटेशन। सवेरे उठने वाले लोग और जिन्होंने अपनी लाइफ में एक्सरसाइज और मेडिटेशन को महत्व दिया है, हम सभी जानते हैं कि वो अपने अपने फील्ड में सक्सेस रहे हैं। आप सभी ने शिवखेड़ा की जीत आपकी बुक पढ़ी होगी, वो बुक बहुत इंस्पायरिंग है और lifechanging भी हो सकती है। अगर आपने अभी तक वो बुक नहीं पढ़ा है तो आप ज़रूर पढ़ें। उस बुक के कवर पेज पे सब पे एक लाइन लिखा है और वो लाइन है, जीतने वाले हर काम अलग ढंग, कोई भी अलग काम नहीं करते, वो हर काम अलग ढंग से करते हैं। अब हम इस लाइन के डेप्थ में जाते हैं कि ये कैसे प्रैक्टिकल है। जितने भी ग्रेट पर्सनैलिटीज़ हमारे पास्ट और प्रेजेंट्स में अभी तक रहे हैं, किसी को भी आप ले लो, आप बराक ओबामा को देख लो, Narendra Modi, Ratan Tata, Elon Musk, Dalai Lama, PV Sindhu, Rajinikanth, Swami Vivekananda, जितने भी पर्सनालिटीज़ हुए हैं उन सबों ने में एक बात कॉमन रही है, वो सभी सवेरे उठने वाले रहे हैं। उन सबों ने अपने लाइफ में एक्सरसाइज और मेडिटेशन को बहुत महत्व दिया है और आज हम सभी जान रहे हैं, आज हम सभी उनके बारे में पढ़ रहे हैं। और ये भी देखा गया है कि सवेरे उठने वाले लोग, जो लोग देर से उठते हैं उनकी तुलना में ज़्यादा खुशहाल ज़िंदगी व्यतीत करते हैं। तो मुझे लगता है कि इस स्किल्स को सीख के कोई भी मास्टर बन सकता है और अपनी लाइफ को improve कर सकता है। तो ज़रूर इस चीज़ को अपने लाइफ में ऐड ऑन करें और आगे बढ़ें। सेकेंड पॉइंट है टाइम मैनेजमेंट। दोस्तों, टाइम मैनेजमेंट ना ही आपको एक डिसिप्लिन लाइफ जीने का तरीका बताता है, बल्कि टाइम मैनेजमेंट का और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। सारा ऐसा कहा गया कि सब कुछ समय का ही खेल है। अच्छा, अभी जो हमने बात किया कि जो लोग सवेरे उठते हैं वो खुशहाल ज़िंदगी जीते हैं और सक्सेस होते हैं, कैसे? प्रैक्टिकली देखा जाए तो जो लोग सवेरे उठते हैं वो अपने लिए ज़्यादा टाइम बचाते हैं in comparison to those people who prefer to sleep at least 8 hours daily. हमें लगता है कि अगर हम मेडिकली भी प्रूवन है, 6 घंटा नींद लेना सफिशियंट है एक हेल्दी लाइफ जीने के लिए। तो उन लोगों ने क्या किया, वो अपने लिए एक्स्ट्रा our निकालते हैं। उन्होंने 2 घंटा, वो लोग 2 घंटा कम सोते हैं, वो 2 घंटे में वो सारी चीज़ें करते हैं जो बाकी के लोग नहीं करते। तो टाइम मैनेजमेंट का बेस्ट एग्जांपल प्रैक्टिकल यहाँ से देखा जा सकता है। हम अपने सोने के का जो समय है जो वेस्ट जा रहा है उससे हम टाइम को निकालें और उसके बाद फिर हम उसको अपने डे टू डे लाइफ में यूटिलाइज करें। तो टाइम मैनेजमेंट होना बहुत बहुत अच्छा स्किल है, सब किसी के पास ये स्किल नहीं होता है। और एक ये भी फ़ायदा टाइम मैनेजमेंट को करने का कि आपका ट्रस्ट बिल्ड होता है। आप किसी भी काम को समय पे करके देते हैं तो अगला आदमी भी अगले आदमी का जो आपके तरफ जो नज़रिया है, जो रिस्पेक्ट है, वो भी बढ़ता है कि इस बंदे ने समय पे ये काम करके दिया, तो इसके ये भी फ़ायदे हैं। Third is flexibility. आपने देखा होगा कि जो पर्सनैलिटीज़, जो भी लोग लचीले किस्म के होते हैं, ऐसे जो सब जगह सेट हो जाते हैं, पार्टी में, फंक्शन में, पब्लिक गैदरिंग में, या फिर बचपन में भी देख लो कि वैसे लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है जो इन्वायरमेंट के साथ अपने आप को चेंज कर लेते हैं, in comparison to those people who prefer to live rigid life. मैं ये नहीं कर सकता, मैं यही करूँगा, मेरे लिए ये सही है, ये गलत है। तो अपने आप को जो बांधते हैं उनके कंपेरिजन में जो लोग फ्लेक्सिबल होते हैं वो ज़्यादा अच्छा कर पाते हैं। प्रैक्टिकल देखें तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए भी उनको पहले हायर किया जाता है जो फ्लेक्सिबल लोग होते हैं, जिन्होंने अपने रिज्यूमे और सीवी में फ्लेक्सिबिलिटी वाले पॉइंट को हाईलाइट किया है। ऐसे लोग टीम वर्क में भी काम करते हैं, ऐसे लोग अकेले भी काम करना प्रेफर करते हैं, और ऐसे लोग, और कंपनी का नीड भी है ऐसे लोग जो सब जगह सेट हो जाए, हर काम में ऐसे लोगों को लिया जा सकता है, तो उनके लिए ये भी अपॉर्चुनिटीज़ होती है। फ्लेक्सिबिलिटी होना एक अपने आप में स्किल है, इसे ज़रूर अपने अंदर डेवलप करें। Fourth point is good listener. कहा गया है कि आप अच्छे वक्ता तभी बन सकते हैं जब आप अच्छे श्रोता बनते हैं। और वैसे भी आज का जो समय है, लोग ज़्यादा बोलने में विश्वास रखते हैं, सुनने वाले लोग आपको कम ही मिलेंगे। तो मुझे लगता है कि ज़रूर अपना जो ये स्किल है, इसे आप डेवलप करें, सुनने की कोशिश करें, और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक तो आपके कैलकुलेटिव स्किल्स बढ़ते हैं, आप हर बात को कैलकुलेट करके बोलते हैं। दूसरा है कि आप अटेंशन गेनर भी होते हैं। जब आप सुनना शुरू करते हैं ना तो लोग आपके पास आएंगे, आपसे बातें करेंगे, आपसे इंटरेक्ट करेंगे, आपको सुनाएंगे, तो ये भी प्लस पॉइंट है एक अच्छे लिसनर्स का। उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्विंग की जो कैपेबिलिटीज़ है ना, क्योंकि देखिए प्रैक्टिकली देखें तो जो लोग चीज़ों को ध्यान से सुनेंगे उस पर उनकी ऑब्जर्वेशन स्किल्स और जो पावर है वो भी बहुत अच्छे से बिल्डअप होगी और वो बेटर सोल्यूशन कर पाएंगे। तो एक प्रॉब्लम सॉल्विंग ओरिएंटेशन वाली चीज़ भी यहाँ पे सॉल्व हो जाती है। अगर आप अच्छे से चीज़ों को सुनते हैं तो आप परफॉर्म भी अच्छे से करते हैं। Fifth, last but not least, being a social person. दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का जो समय है, people prefer to live private और separated life instead of being social. तो आज का जो डिमांड है वो सोशल लाइफ जीने का है। हम बचपन में सोशल स्टडीज़ पढ़ते हैं जिसमें हमें बहुत सारी सोशल बातें बताई जाती है, और पता नहीं हम जब बड़े होते हैं तो वो किताबी बातें किताब में ही कहीं दफन हो जाती है। मुझे लगता है कि सोशल पर्सन होने का बहुत सारा फ़ायदा है। एक तो आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, आप लोगों के बीच रहना पसंद करते हैं, तो आपके हैंड्स भी बढ़ रहे होते हैं। उसके बाद एक ऑप्टिमिज्म विचारधारा, आशावादी विचारधारा जिसे हम कहते हैं, वो आपके अंदर बिल्ड होता है और आप खुले विचार के होते हैं उनके तुलना में जो संकुचित मानसिकता के लोग हैं। तो सोशल पर्सन होने के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। उसके बाद एक ये भी है कि जब आप सोशल होते हैं ना तो आप लोगों के बीच रहना पसंद करते हैं, तो एक अंदर से आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी आता है। आप अपनी बातों को बहुत ही कॉन्फिडेंटली आगे रखते हैं और उसके बाद फिर उस पर काम करते हैं। तो एक ये भी प्लस पॉइंट है सोशल लाइफ जीने का। और एक और इम्पोर्टेंट बात, जो सोशल पर्सन होते हैं, जो सोशल लाइफ जीते हैं, वो सोशल एक्टिविटीज़ में भी बहुत बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करते हैं। सोशल एक्टिविटीज़ कुछ भी हो, वैसे लोग हमेशा आगे आके लोगों की मदद करना पसंद करते हैं, हमेशा सोशल काम में अपने आप को पाते हैं। पेड़ लगाओ या फिर पानी बचाओ या फिर चीज़ों को बर्बाद मत करो, तोड़ो मत, लोगों की मदद करते हैं, हमेशा दुख सुख सुनते हैं। तो ऐसे लोगों की आज के टाइम पे मुझे लगता है कि सच में कमी है और सेपरेटेड लोग, जैसा कि मैंने बताया, ज़्यादा प्रीफर कर रहे हैं जीना। मुझे लगता है कि सोशल बने तो हम बहुत सारे प्रॉब्लम्स को यूँ चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं और ना कि हम खुद का प्रॉब्लम सॉल्व बल्कि हम औरों के भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो ज़रूर अपने चाहने वालों के साथ शेयर करें। Show your love and also don't forget to subscribe, channel is free. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मैं अभी लगातार अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, बस आप सबों का सपोर्ट चाहिए। जय हिंद।